हिमाचा प्रदेश विधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजियू बिंदल ने पूर्व की कॉंग्रिस सरकार पर जमकर निशाना साधा बिंदल ने कहा कि पूर्व सरकार के समय में नाहन में स्वास्थे संस्थानों के रख रखाओ के लिए आए पैसे का गलत इस्तेमाल किया गया नाहन में जन समस्यां सुनने के बाद मीडिया से बात करते हुए बिंदल ने कहा कि नाहन विधानसभाक शेत्र के आधा दर्जन से अधिक स्वास्ते संस्थानों के लिए दोबारा से धनराशी जैराम सरकार से स्विक्रिद करवाई गई हैं ताकि इनकी दशा को सुधारा जा अधिक शेत्र के आनेक प्राइम्री हैल्थ सेंटर और सुब सेंटर ऐसे हैं जिनके भावनों का निर्मान होना नितान तवश्चक है हमारी पूरव सरकार के दौरान अनेग प्राइमरी हेल्थ सेंटर और सबसेंटरों के लिए धनराशी दी गई थी परन्तु पूरव सरकार ने उस धनराशी को अनियत्र खर्च किया और ग्रामीन खेतरों की चिकित्सा सुविधाओं को प्रभावित किया ब्यूरो रिपोर्ट से चैनल नाहन